मित्रों, इससे पूर्व हमने संतवाणी की जो दूसरा पद है, जो गोस्वामी तुलसीदास द्वारा लिखित है, उसके कुछ पंक्तियाँ और उन पंक्तियों का सरल हिंदी शब्दों में अर्थ देखे, जिसमें सीता के परिश्रम और श्री राम की व्याकुलता को दिखाया गया। जब वे वनवास के लिए निकलते हैं, वनवास के लिए जब निकलते हैं तो रास्ते में सीता जी की जो परेशानियां हैं, जो परिश्रम है, उसको पूर्व की पंक्तियों में गोस्वामी तुलसीदास ने दिखाया है। आइए हम उसी के आगे की पंक्तियों को सरल अर्थ में समझने की कोशिश करते हैं। आगे गोस्वामी तुलसीदास लिखते हैं, जल को गए लखन है लरिका, परीखा पी छाह घरीक है ठाड़े। रास्ते में, मार्ग में सीता जी अपने पति, अपने नाथ श्री राम को कहती है कि लक्ष्मण जो है वो जल लाने के लिए गए हैं, पानी लाने के लिए गए हैं और वो अभी बालक ही है, अभी छोटे ही हैं, हमें उनकी प्रतीक्षा करनी चाहिए। यहाँ पर जो शब्द लरिका आया है उस उसका अर्थ होता है बालक और लखन लक्ष्मण को कहा गया है। सीता जी कहती है परीखों प्रिय, प्रिय हे नाथ, हम उस लक्ष्मण की प्रतीक्षा करते हैं। परीखों यानी प्रतीक्षा करना, हम उस, उन, उसकी प्रतीक्षा करते हैं। छाह घड़ी खे डाड़े, हम जो है किसी छाँव में खड़े रहकर उनका उनकी प्रतीक्षा करती है। छाँ का यहाँ पर जो शब्द आया है उस छाँ का जो अर्थ होता है वो छाँव का है और ठाड़े का अर्थ होता है खड़े होना। हम खड़े होकर जो है लक्ष्मण की प्रतीक्षा करते हैं। आगे सीता जी कहती है पोछी पसेऊ बयारी करो। वहाँ पर खड़े रहकर जो है सीता जी अपने पति, अपने नाथ श्री राम के पसीने को पोंछती है। पोंछी का जो शब्द आया यहाँ पर उसका अर्थ होता है पोंछती है और पसेऊ का अर्थ होता है पसीना। आगे गोस्वामी तुलसीदास लिखते हैं बयारी करो और साथ में वो अपने पति को हवा भी करती है ताकि उनका पसीना जो है तो सूख जाए। बयारी का अर्थ होता है हवा का। पोंछी पसेऊ बयारी करो, अरु पाए पखारियो भूभुरी डाड़े। अपने पति का पसीना भी पोंछती है और गर्म रेत में चलने के कारण अपने पति के जो जलते पाँव हैं उन जलते पाँव पर वो पानी भी डालती है, जल भी डालती है ताकि उनकी तकलीफ जो है वो कम हो। पखारियों का अर्थ होता है धोना के, पाँव पर पानी डालकर वो धोती है, साफ करती है। और भूभरी जो शब्द यहाँ पर आया है उसका अर्थ होता है गर्म रेत। उस गर्म रेत के कारण जो है अपने पति के जो पाँव जले हुए हैं उन जलते हुए पाँव पर वो पानी डालकर धोती है।
आगे तुलसीदास लिखते हैं, तुलसी रघुबीर प्रिया श्रम जानी के, कि तुलसी अपनी पत्नी के इस परिश्रम को देखकर, रघुबीर श्री राम वो अपनी इस अपनी प्रिय पत्नी को देखकर, उनके श्रम को देखकर, उनकी श्रम को, उनके परेशानी को जानकर बैठी विलंब लौ कंटक काढ़े, वो भी अपनी पत्नी के पास बैठकर अपनी पत्नी के पैरों में चुभे जो कांटे हैं, बड़ी देर तक वो भी अपनी पत्नी के पैरों से कांटे निकालते हैं। विलंब का अर्थ होता है यहाँ पर देर, लौ का अर्थ होता है तक, विलंब लौ यानी देर तक, कंटक, कंटक का अर्थ होता है कांटे, वो भी अपनी पत्नी के पैरों से कांटे निकालते हैं। आगे तुलसीदास कहते हैं, जानकी नाह को नेहू लखियो। जानकी सीता को कहा गया है, सीता को जानकी से भी जाना जाता है। तो सीता अपने पति की इस स्नेह को देखकर, नेह का अर्थ, नेहू का अर्थ होता है स्नेह, प्रेम, अपने पति के इस प्रेम को देखकर पुलकियो तनु बारी बिलोचन बाड़ी, उनके शरीर पुलकित हो जाता है। वो देखती है कि उनके पति को भी उनकी उतनी ही चिंता है जितनी चिंता उनको है। तनु का अर्थ होता है शरीर का और विलोचन का अर्थ होता है नेत्र का। अपने पति की इस स्वभाव को, इस स्नेह को, इस प्रेम को देखकर जो है सीता की आंखों से भी आंसुओं की बाढ़ आ जाती है। विलोचन का अर्थ होता है नेत्र या आंसू, और बाढ़े यानी बाढ़, यानी मतलब उनकी आंखों से आंसू बह निकलते हैं।